लाखों दर्शकों का भरोसे मंद न्यूस चैनल आर नाइन भारत चंगल से छुटकारा पाकर अपने घर पहुंचे इसके बाद उसने घटना का खुलासा किया विड़दा की सिकायत के बाद पुलिस ने गाउं की रहने वारी उस चाची को गरबतार किया जिसने किसोरी को बेच दिया था पुलिस के अंसार मौग एंसान अच्छेतर सी चार सा कालपूर लापता हुई किशोरी की गुमशूदगी की रिपोर्ट थाने में दर्ज की गई थी इसके बाद उसकी तलास में पुलिस की टीम ने राजिस्तान तक कास सफर तैंकिया मगर चार वर्सों तक किसी भी प्रकार से किशोरी के बारे में जानकारी नहीं मिली और अच पुलिस ने रिपोर्ट दर्ज कर लड़की की तलाश चुरू कर दी लेकिन इसका कोई पता नहीं लपाया था पुलिस नाबाली को ले जाकर न्यालय के समक्ष करवाया तम मामले का खुलासा हुआ रिवा मद्ध प्रदेश से बेज अतिवारी की खास खवर अगर किसी के साथ कहीं बाहर घूमने के लिए जाते हैं या फिर किसी कारे से जाते हैं और कुछ भी खाने के लिए बोला जाता है तो खाने से पहले एक बार आप उस सामान को जरूर चेक कर लीजिएगा क्योंकि खाने के सामान में नसीले पदार्थ का भी सेवन करवाया जा सकता है और आपके साथ किसी भी घटना को अंजाम दिया जा सकता है जी हां मध्य प्रदेश के रिवाजिले से इंदिनों मानो तसकरी के भी मामले सामने आ रहे हैं अभी हाल ही में रिवाजिले के मौगन थाना अंतरगत मौगन पुलिस के द्वारा मानो तसकरी का एक मामले का खुला सा किया गया है मॉगंज पुलीस के द्वारा बताया गया कि 2018 में मॉगंज थाना अंतरगत घुरहता बालकरमांग 10 से एक लड़की गायब हो गई थी जिसकी सिकायत परिजनों के द्वारा मौगंज थाने में दर्ज करवा दी गई थी और मौगंज पुलिस के द्वारा लड़की की तलास सुरू कर दी गई थी वहीं चार बर्स के वाद अब जाकर लड़की मौगंज पुलिस के हाथ लगी है और मौगंज पुलिस लड़की को दस्तयाब कर ली है वहीं दस्तयाब हुई लड़की के द्वारा बताया गया कि बर्स 2018 में गाउं की ही रिस्ते में लगने वाली एक चाची उसकी जिसका नाम है सीता साकेट उसके द्वारा लड़की को बहला फुसला कर मौगंज बाजाल ले जाया गया और वहाँ पर उसे कई सामान दिलवाये और इसके बाद उसे चाठ फुलकी खिलाया गया और इसी चाठ फुलकी में नसीले पदार्थ का उपयोग करवा दिया गया जिस कारण से लड़की बेहोस हो गई और उसकी रिष्ते में लगने वाली चाची सीता साकेट और उसका एक अन्यसाथी लड़की को लेकर दमोह ज जिले में चले गए दोह जिले के गुड़ा में एक विक्रम हिरवार नाम के ब्यक्ति के हाथ में 70,000 रुपए में आरोपियों के द्वारा लड़की को बेंच दिया गया वहीं लड़की जब होस में आई तो अपने आपको एक बंद कमरे में पाई वहीं एक यूबक भी था त तब उस यूबक के द्वारा बताया गया कि तुम्हारी चाची के द्वारा 70,000 रुपए में बेंच दिया गया है लड़की घर जाने की जित करने लगी लेकिन उस यूबक के द्वारा उसे नहीं छोड़ा गया और उसके साथ जवरजस्ती सारी रिख सोचन किया जाने लग एक साल तक लड़की बिक्रम अहिरबार नाम के ब्यक्ती के साथ रही और एक साल बाद जब घर में कोई नहीं था तब लड़की मौका देखी और घर से फरार हो गई और लड़की के द्वारा अन्य ब्यक्तियों की मदद ली गई और अपने घर का पूरा पता बताया गया तब जाकर उन लोगों के द्वारा लड़की को चार साल के वाद उसके घर वापिस भेज दिया गया और लड़की जब अब वापिस आई तो लड़की के द्वारा मौगन थाने में पहुंचकर पूरी अब बीती बताई गई और तब जाकर मौगंज पुलिस के द्वारा मा अपतार कर लिया जाएगा लेकिन जिस तरह से मध्य प्रदेश के रिवा जिले में मानों तसकरी के भी मामले सामने आने लगे हैं कहीं न कहीं ये चिंता का विशय बन गया है क्योंकि जिस तरह से मौगन थाना अंतरगत ये घटना घटित हुई है वो भी 2018 की ये घटना है और चार साल बाद लड़की खुद से आई और खुद से लड़की के द्वारा पूरी घटना बताई गई कि किस तरह से उसके गाउं की ही चाशी के द्वारा उसे बहला फुसला कर मौगं गंज बाजाल ले जाया गया और वहाँ पर जाकर उसे नसीले पदार्थ का सेवन करवा और फिर उसे सतर हजार रुपए में दमोह जिले के एक ब्यक्ति के हाथ में बेच दिया गया अगर लड़की वहां से ना भाग पाती तो अभी भी लड़की सिर्फ और सिर्फ गुमी हुई दर्साई जाती और पुलिस के द्वारा यही बोला जाता कि अभी भी लड़की की ख पोज चल रही है लेकिन लड़की के द्वारा मौका देखा गया और तब जाकर लड़की वहां से भाग निकली और अपनी जान बचा कर चार साल बाद हुआ हूँ आपिस अपने घर आप आई है जिस तरह से रिवा जिले में मानो तसकरी का खिल सुरू है यह कहीं न कहीं च साल लोग गुम होते हैं जिनमें से ज्जादा तर लड़कियां रहती हैं पुलिस के द्वारा गुमसूदगी का मामला दर्ज कर लिया जाता है और यह बता दिया जाता है कि जांच जारी है और तलास जारी है जल्द से जल्द पकड़ लिया जाएगा कहीं भी रहें लेकिन ऐसे ही जादातर मामलों में होता है कि गाओं के ही किसी व्यक्ति के द्वारा कहीं ले जाकर बेंच दिया जाता है अभी कुछ महीने पूर्ब हनवना थाना से एक लड़की गायव हुई थी तब हनवना पुलिस के द्वारा उसे राजस्थान से दस्तयाब किया गया थ और उसमें भी यही मामला था उसे भी बेंचा गया था राजस्थान में कहीं ना कहीं जिस तरह से मान तसकरी का रिवा जिले में खेल चल रहा है यह गलत है और इस पर भी अंकुस लगना सक्त से जरूरत है क्योंकि लोग तो सिर्फ बहकाबे में आ जाते हैं और बहकाबे में आने की वजह से कुछ लोगों के साथ चले जाते हैं और साथ जाने की वजह से उन्हें नसीले पदार्थ का सेवन करवा दिया जाता है और उनके साथ ऐसी घटना को अंजाम दिया जाता है हलागी देखना अब इसमें दिल्चस्प होगा कि अभी भी जो एक आरोपी फरार है उसे पुलिस पकड़ पाती है या फिर नहीं इसी के साथ मैं संबादाता विजय तिवारी रिवा एक मानो तसकरी का मामला सामने आया है क्या है पूरी घटना यह थाना माउदन छेतर का वर्ष 2018 में परियादिया ने रिपोर्ट की थी कि इसकी नबालिक लड़की घर से निकली थी जो कि शाम तक वापस नहीं आई थी तीन दिन तलाश करने के बाद में जम नहीं मिली तो यह थाने में रिपोर्ट करने आया थी और थाने में सूशना तंत्र को लगाया गया तब जनकरी मिली की यह जो मिल गई है और मिलने के बाद में जब मैंने उसका पूरा स्टेट्मेंट लिया और रन्याले में उसके कथन कराया गया तब उसमें पूरी कुटना बताई की वह करीबन चार-पांट साल पहले शाम को घर पे अकेल मार्केट चलने का बोलकि उसको मोगन बाजार लेके आई और समान वमान खरीदने के बाद में उसको चाट खिलाई पानी किलाई उसके बाद में पानी पीने के बाद में उसके बाद मुझे भोश नहीं रहा कि मेरे साथ मी क्या हुआ पर जब उसको भोश आया और उसमान ब गाओं कर रहने वाला गुल्षेर उसमें तुमको मुझे 70,000 रुपे में बेच दिया और पिर उसने बोला कि मुझे मेरे भर छोड़ दो तब उसने उसको नहीं छोड़ा और करीबं एक वाच तक वो उसके पास में रही उसी दौरान वो उसको मार्का पीता और उसका शाड़ दमोजिले से ब्लॉक करता है तो वो मौका देखकर वह से किसी तरीके से अपने जान बचा कर भाग गई और वहीं दूसरे गाओं में वो जिमनियापन करने लगी मजदूरी करने लगी और उसको एक लड़का मिला ओंकर पटेल नाम है जिसका तो उसको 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 पूरी करने उसको पहुण आये जैसे ही ऐसी जांकरी नीयुका निकालने के बाद में पाद को पहुण आया अपर इसके की जानकरी पहुंचा है इसको गिलाए उसको गिला यूद лишь घुण आरोपिया है तो यूद आता तलाश कर रहे हैं जोflower ही एकए